साथियों अज़ दुनिया भर में भारत ये संस्कृति के बारे में जानने को लेकर दिल्चस्पी बढ़ रही है। अलग-अलग देशों के लोग ना सिर्फ हमारी संस्कृति के बारे में जानने के लिए उत्सुक हैं, बलकि उसे बढ़ाने में मदद कर रहे हैं। ऐसे ही एक व्यक्ति है सर्वियन स्कृदर डॉक्टर मौवीर निकीश, इन्हों ने एक bilingual संस्कृत सर्वियन डिक्स्नेरी तियार की हैं। इस दिक्षिनरी में शामिल किये गए संस्क्रित के सत्तर हजार से अधिक शब्तों का सर्वियन भाषा में अनुवात किया गया है। आपको ये जानकर और भी अच्छा लगेगा कि डॉक्टर निकीश ने सत्तर वर्स की उम्र में संस्क्रित भाषा सीखी है। ये बताते हैं कि इसकी पिर्णा उन्हें मात्मा घादी के लेखों को पढ़कर मिली। इसी प्रकार का उधार मंगोलिया के 93 साल के प्रोफिसर जे गेंदे धरम का भी है। पिछले चार दसकों में उन्होंने भारत के करीब 40 प्राचिन ग्रंतों, महा का व्योग और रचनाओं का मंगोलियन भाषा में अनुवात किया है। अपने देश में भी इस तरह के जज़बे के साथ बहुत लोग काम कर रहे हैं। मुझे गोवा के सागर मुले जी के प्रयासों के बारे में भी जानने को मिला है। जो सेंक्णों वर्ष पुरानी कावी चित्रकला को लुप्त होने से बचाने में जूटे हैं। कावी चित्रकला भारत के प्राचिन इतिहास को अपने आप में समेटे हैं। दरसल काव का अर्थ होता है लाल मिट्टी। प्राचिन काल में इस कला में लाल मिट्टी का प्रयोक किया जाता हुथा। गोवा में पुर्दगाली शासन के दोरान वहां से पलायन करने वाले लोगों ने दूसरे राज्यों के लोगों का भी इस अद्भुत चित्रकला से परिचे कराया। समय के साथ ये चित्रकला लुप्त होती जा रही थी लेकिन सागर मुलेजी ने इस कला में नई जान फूंक दी हैं। उनके इस प्रयास को भरपुर सरहाना भी मिल रही है। साथियों एक छोटी सी कोशिश, एक छोटा कदम भी हमारी समरुद कलाओं के रक्षन में बहुत बड़ा योगदान दे सकता है। अगर हमारे देश के लोग ठान ले, तो देश भर में हमारी प्राचिन कलाओं को सजाने, समवारने और बचाने का जिजबा एक जनांदर उनका रूप ले सकता है। मैंने हां कुछी प्रयासों के बारे में बात की हैं, देश भर में इस तरह के अनेक प्रयास हो रहे हैं, आप उनकी जानकारी नमो एप के जरिये मुझ तक जरूर पहुँचाएं।